जो हम नंबर के द्वारा आइफोन का लाँच करते हैं उसमें हम मेजर हाड़वार चेंज़ेस को लेकर आते हैं और जो S आता है इस हम उसके इंटरनल स्पेसिफिकेशन को चेंज करते हैं जैसे कि आइफोन 6 जब लाँच हुआ था 2014 में उस दौरान हमने मेजर आइफोन के बॉड़ी में हाड़वार चेंज़ेस किये हम जो हमारा स्क्वार फॉर्म फाक्टर हुआ करता था फाइएस का उसको चेंज करके जो आइफोन का आज की तारीक में एक स्टैंडर इमेज है उसे लेकर के आए तो हम जब नंबर बदलते हैं तो हम हाड़वार बदलते हैं और जब हम एस लेकर आते हैं तो हम उसी हाड़वार के टेक्सपेक्स को अपग्रेड करते हैं जैसे की 6S 2015 में आया तो इसमें हमने पहली चीज इसके कैमरास को इंप्रूव किया 8MP used to be the camera size for tech specs for the 6 तो हमने उसे 12MP किया front camera हम 5MP लेकर के आए screen flash लेकर के आए तो इस तरह के improvements जो कि पूरे iPhone experience को बहतर करेंगे वो हम generally S वाले version में लेकर आते हैं तो जैसे इस बार भी हमने hardware changes किये हैं like 7 Plus जो है जो कि अभी भारत में फिलहाल उपलब नहीं है उसमें हमने दो dual lens camera telephoto and optometry lens की technology लेकर आए हैं तो इस तरह के improvements हैं but to be genuine Apple का और मेरा हमारा सब का focus 2017 के launch पर है क्योंकि 2017 marks the 10th year anniversary of the iPhone since 2007 तो iPhone 8 जो है इसके हमारे research centers काफी सारे जगे फैले हुए है Singapore, Israel and some of the R&B centers और iPhone 8 में आपको बहुत major hardware experience अनुभव करने को मिलेगा अमूमन लोग यह समझते हैं कि Apple अभी तक VR जैसे technology पर नहीं आया है that's because Apple मैं समझता हूँ इतना सादा competition focus नहीं है हम ads नहीं देते या हम इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करते हैं हम सुरिफ एक launch event के दौरान ही इसे public करते हैं बट VR level पर जट इस virtual reality पर भी Apple का काफी focus है लास्ट देट साल से research चल रहा है तो जो iPhone 8 रहेगा that is going to be a game changer हमने hardware level पर पूरी तरह से revamp कर दिया है ecosystem को